ओ मेरी जान, हैप्पी बर्थडे। आज तुम्हारे लिए दुआ करेंगे, तुम्हारे नाम का स्टेटस डाल के रखेंगे और ये वादा करेंगे कि तुम्हारी स्माइल को पूरी जिंदगी संभाल के रखेंगे। I love you.
दोस्तों, क्या आप भी चाहते हो किसी के भी बर्थडे में कुछ इस प्रकार का एक Birthday status Video क्रिएट करके विश करना? तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को सिखाऊंगा कुछ इस प्रकार का आपको Birthday status Video किस तरह से क्रिएट करना है और दोस्तों इस तरह का Birthday status Video आप लोग किसी के भी पिक्चर से बना सकते हो। अगर दोस्तों खुद से क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखते रहो। अगर दोस्तों आप लोग चाहते हो मेरे से क्रिएट करवाना कोई भी स्टेटस वीडियो तो प्लीज़ मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर ज़रूर मैसेज करना, नहीं तो आप लोग दोस्तों इस नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार का Birthday status Video क्रिएट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, काइनमास्टर ऐप को ओपन करना है। दोस्तों आप लोग काइनमास्टर ऐप को जैसे ओपन करोगे आपका काइनमास्टर का इंटरफेस आपको दोस्तों कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। तो सबसे पहले क्रिएट न्यू के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है नाइन इस टू सिक्सटीन और आपको दोस्तों नीचे एडवांस का एक ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करके आपको दोस्तों डिस्प्ले मोड को फुल स्क्रीन करना है और फोटो ड्यूरेशन को 4.5 सेकेंड और ट्रांजैक्शन ड्यूरेशन को 1.5 सेकेंड। ये तीनों सेटिंग करने के बाद आपको नीचे एक क्रिएट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करके एक बार दोस्तों आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद यहाँ पर आपको एक मीडिया का ऑप्शन मिलेगा, इस मीडिया ऑप्शन पर जाकर कम से कम दोस्तों 10 से 12 फोटो ऐड करना है 30 सेकंड वीडियो के लिए। दोस्तों फोटो ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों मान लो फोटो ऐड करने के बाद अगर आपका फोटो का साइज इस प्रकार से दोस्तों फ्रेम से अगर छोटा आ रहा है तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपको नीचे फ़ोटो दिखने को मिल रहा है इस फोटो में आपको क्लिक करना है। तो इस जगह पर आपको एक ऑप्शन दिखने को मिलेगा पेन एंड जूम का, तो इसमें आपको क्लिक करना है और दोस्तों ये जो फोटो है इसको आपको दोनों उंगली से इस प्रकार से आपको जूम करना है, ठीक है। जैसे दोस्तों फ्रेम में अच्छे से जूम होकर एडजस्ट हो जाएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पर डबल लाइन में क्लिक करके फ़ोटो को आपको एडजस्ट कर लेना है। तो इसी प्रकार से वीडियो के एंड तक करना है, जो कि मैं पहले से ही कर चुका हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पर माइनस का आइकन देखने को मिलेगा दोनों फोटो का मिडिल में, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और दोस्तों आपको ट्रांजैक्शन इफेक्ट को आपको ऐड करना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आपको सोनो फ्लेक्स ट्रांजैक्शन इफेक्ट को आपको ऐड करना है, जीरो वन आपको सबसे पहले ऐड करना है और आपको नीचे अप्लाई टू ऑल मतलब अप्लाई टू ऑल कर लेना है, ठीक है। तो सभी फोटो में एडजस्ट हो जाएगा। और आपको नेक्स्ट क्या करना है, zero one zero two zero three जो भी आपको बेटर लगता है इस तरह से आपको वीडियो के एंड तक एडजस्ट इस तरह से आपको कर लेना है, ठीक है। और कर लेने के बाद दोस्तों आपको आ जाना है स्टार्टिंग पोजीशन में और फर्स्ट फोटो का लेंथ को आपको थोड़ा इस तरह से आपको कमा लेना है, ठीक है। कमा लेने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है वीडियो का लास्ट फोटो में और इसका लेंथ करीब थर्टी सेकेंड के आसपास रखना है। फोटो में क्लिक करके सीजर वाला ऑप्शन पर जाकर राइट साइड ट्रिम करना है। ट्रिम करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक एरो दिखने को मिलेगा, इस एरो में क्लिक करके आपको वीडियो को सेव करना है ten eighty P sixty F S करके और अब ब्राइट को टेन टेन एम बी के करीब करने के बाद इस तरह से आपको वीडियो को सेव कर लेना है, ठीक है।
जैसे दोस्तों वीडियो सेव हो जाएगा आपको पूरा बैक आ जाना है और बैक आ जाने के बाद दोस्तों फोटो में क्लिक करके इस तरह से आपको विग्नेट कॉन करना है। जितना फोटो है दोस्तों सभी फोटो में क्लिक करना है और इस तरह से वीडियो को मतलब विग्नेट कॉन करना है वीडियो के एंड तक। और नेक्स्ट आपको लेयर ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ पर इफेक्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना है और आपको बेसिक इफेक्ट पर आकर आपको ब्लर वाला इफेक्ट को ले लेना है, ठीक है। लेने के बाद दोस्तों इस तरह का जो मतलब इस तरह से आपको ब्लर को वीडियो के पूरा ब्लर कर लेना है, ठीक है, मतलब वीडियो को पूरा ब्लर करना है। और आपको यहाँ पर क्या करना है, एक सेटिंग ऑप्शन मिलेगा, इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप, आपको यहाँ पर थ्री करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको क्या करना, ब्लर का जो लेंथ है इस तरह से आपको लेकर चले जाना है वीडियो के एंड तक। और एंड तक लेकर जाने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर लेयर ऑप्शन पर क्लिक करना है और मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके दोस्तों यहाँ पर आपको टेम्पलेट वीडियो को लेना है। दोस्तों टेम्पलेट वीडियो को लेने के बाद आपको यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन पर जाकर इसको फिल स्क्रीन करना है और थोड़ा नीचे मिलेगा आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन, ब्लेंडिंग में क्लिक करके स्क्रीन को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लेयर ऑप्शन पर जाकर आपको टेक्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर जो भी डेट में दोस्तों मतलब जिस मंथ में बर्थडे उस मंथ का नाम आपको लिखना है। फ्रंट स्टाइल बहुत सारा मिल जाएगा, जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हो उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है और ऊपर में आपको दोस्तों मंथ को आपको इस तरह से एडजस्ट करके बैठे लेना है जी, ठीक है। अब यार भी दे सकते हो दोस्तों कुछ इस प्रकार से, ठीक है। इस तरह से आपको देने के बाद दोस्तों यहाँ पर अच्छे तरीके से एडजस्ट हो जाएगा और आपको क्या करना है, इसका जो लेंथ है आपको पकड़ के वीडियो के एंड तक आपको इसको लेकर चले जाना है, ठीक है। लेकर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये जो टेक्स्ट है, ये जो ऊपर थ्री डॉट है, इसमें आपको क्लिक करके डुप्लीकेट करना है और जिसके नाम से वाला बर्थडे वीडियो बना रहे हैं उसका नाम को आपको लिख लेना है। सिंपली से नाम को लिखने के बाद आपको क्या करना है, इस जगह पर आपको थोड़ा अच्छे से एडजस्ट करके आपको बैठ लेना है इस जगह पर। जैसे दोस्तों अच्छे से एडजस्ट होकर बैठ जाएगा, आपको क्या करना है, लेयर ऑप्शन में क्लिक करके नीचे आपको हैंड राइटिंग बनाना है और पेंसिल को क्लिक करके आपको सर्कल बना लेना है और नीचे डॉट को थोड़ा आपको बोल्ड करना है और कलर को आपको रेड रखना है, ठीक है। और इस तरह से एक सर्कल बना लेना है। बनाने के बाद दोस्तों आपको इसका साइज़ को थोड़ा छोटा करना है और जो भी डेट में दोस्तों यहाँ पर बर्थडे है उस डेट को आपको इस तरह से मार्क कर लेना है। मार्क करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, हैंड राइटिंग को आपको इस तरह से स्लाइड करते हुए लेकर चले जाना है वीडियो के एंड तक। और एंड तक लेकर जाने के बाद स्टार्टिंग पोजीशन पर आकर लेयर ऑप्शन में क्लिक करना है और मीडिया ऑप्शन पर जाकर आपको एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेना है। दोस्तों एक्सपोर्ट वाला वीडियो को लेने के बाद इसको आपको थोड़ा छोटा करना है और यहाँ पर आपको जो फ्रेम का बॉर्डर दिखने को मिल रहा है इसके ऊपर में आपको बैठना है और इस तरह से आपको जूम कर लेना है, ठीक है। ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड पर क्लिक करना है और सेंड टू बैकवर्ड पर क्लिक करने के बाद फ्रेम में अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। अगर नहीं हो रहा है तो आपको सेंड टू बैक और थर्ड नंबर ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। फिर से लेयर ऑप्शन पर जाकर इस बार आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करके कोई भी एक, एक फ़ोटो को लेना है। दोस्तों यहाँ पर फोटो को लेने के बाद क्रॉपिंग ऑप्शन पर जाकर मार्क ऑन करना है। शेप्स के अंदर आपको हार्ड वाला शेप्स मिलेगा, इसको आपको ले लेना है। और लेने के बाद दोस्तों इस तरह से हार्ट को थोड़ा ऊपर करना है और फोटो को थोड़ा जूम करके यहाँ पर अच्छे से दोस्तों आपको एडजस्ट करके बैठाना है, ठीक है, इस हार्ट के ऊपर में।
इस जगह पर आपको अच्छे से एडजस्ट करके बैठने के बाद थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड कर लेना है। और सेंड टू बैकवर्ड करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको लेकर चले जाना है इस फोटो को वीडियो के एंड तक और नीचे वाला फ्रेम में भी फोटो को ऐड करना है, तो मैं फटाफट से कर लेता हूँ। तो दोस्तों तीनों फोटो अच्छे से एडजस्ट हो चुका है और एडजस्ट हो जाने के बाद ऑडियो ऑप्शन पर जाकर सॉन्ग ऑप्शन सेलेक्ट करना है। जो भी सॉन्ग आपको बर्थडे के लिए बेटर लगता है उसमें आपको क्लिक करना है और प्लस वाला आइकन में जैसे क्लिक करोगे सॉन्ग नीचे ऐड हो जाएगा। और सॉन्ग ऐड हो जाने के बाद एक बार आपको वीडियो को प्ले करके देख लेना है आपका वीडियो किस तरह से एडिटिंग हुआ है। अगर दोस्तों मेरे तरह एडिटिंग क्रिएट करते हुए कोई भी दिक्कत आ रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही था। वीडियो को आप सभी को अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं दोस्तों एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही था।